चलू अब आगे देखाब हमरे चरका मुसली गर बारे में इकर लगेन जलवायू रहक चाहिए समसितोशन और एक बरिश में 800-1500 मिलिमीटर बरसात बढ़िया पानी निस्केक वाला हलुक बालू में सा दोमट माटी और लाल माटी इसन जलवायू और इसन माटी में जदी चरका मुसली के रूपल जैल तो उकर से बढ़िया उपज मिली बढ़िया उपज लगिन इकर उन्नत प्रभेद एसम एक और एम सी बी चहिर सो पाँच बढ़िया है बिहिन दर में एक हिक्टर से दू लाख डिस्क कर आवशकता होयल दस कुिंटल जैर दस से बारा ग्राम प्रती जैर कर जो रथ होयल बिहिन लगाय कर बेरा इके मई से जून तक में लगाय देख चाहिए दर से दर कर दूरी 30 सेंटीमीटर रहले खेती बढ़िया होई अब इकर में उरुवरक और माइन देख है जिकर से इकर खेती बढ़िया हो उपज बढ़िया भेटा है माइंद और उरुवरक इकर में माइंद या की उरुवरक दस से पंदरा टन गोबर प्रती हेक्टर खेत तयार कर एक बेरा में दे देख चाही जदी गरम कला में खेत करते यारी करह थी रोरेमन, गुबर कर माइंद डाइल के खेत कर जोतेक और पटा चलाए के इके एक सम केर देख चाहें पटाइक के सन है, अक्टूबर कर पहिल हफ्ता में एक धाओ पानी के पटाइक चाहें तोड़ेक और कोड़ेक रोपे कर 18 महिना पाचे कर पहिल कटाई करेक चरूरिया है कोड़ेक ले दिसंबर कर महिना बेस है जन्वरी महिना में जदी कोड़ेक है तो कोड़ेक से पहले इके तनिमनी पटाए देख चाहिए इकर उपज कंदा भींजल मुसली 60 कुटल प्रती हेक्टर तक रोरे के उपज देई इकर प्रयोग कोन-कोन बिमारी में होयल सारीरिक सिथिलता दूर करेक में बल वर्धक दवाई कर रूप में टोनिक मधू में गटिया छोवा जनम देख बादे होयक वला जे पेमारी मन होयल उकर रूप में और छोवा होयल कर पाच्छे जे पेमारी मन होय जैला उकर में इकर प्रयोग होयल और छोवा इर्माय कर दूद बढ़ायक में भी इकर प्रयोग होयल झाल झाल